नमस्कार दोस्तों, Rekha Das चैनल में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ आम से मसूर दाल की रेसिपी शेयर करूँगी। एक बार आप मेरे तरीके से दाल को बना के ज़रूर देखिएगा। गर्मी के दिनों में ये दाल खाने में आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो आज की रेसिपी के लिए लिया मैंने यहाँ पे एक कच्चा आम। आम को हम पील करने के बाद छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। साथ ही मैंने लिया यहाँ पे एक कप मसूर दाल। दाल को अच्छे से हम तीन से चार बार साफ पानी से धो लेंगे। तो चलिए शुरू करते रेसिपी। दाल आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। दाल को अच्छे से धो लेने के बाद हम एक पतीले में रख देंगे दाल को। आप चाहे तो कढ़ाई में भी दाल को बॉईल कर सकते हो। डालेंगे हम यहाँ पे एक लीटर पानी। पानी हम उतना ही डालेंगे जितने में दाल अच्छे से हमारा सॉफ्ट हो जाए। साथ ही हम डाल देंगे एक चम्मच नमक। गैस का फ्लेम हम मीडियम करके पाँच छः मिनट के लिए दाल को तब तक बॉईल करेंगे जब तक दाल अच्छे से हमारा सॉफ्ट ना हो जाए। आप चाहे तो कुकर में दाल को एक सीटी लगा के भी दाल को बॉईल कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे कुकर में नहीं, पतीले में बॉईल कर रही हूँ। तो गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और पाँच छः मिनट के लिए दाल को बॉईल कर लेंगे। सात से आठ मिनट हो गए दाल को बॉईल करते हुए। दाल हमारा जैसे ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए हम निकाल के साइड में रखेंगे और एक कढ़ाई में हम ले लेंगे दो से तीन चम्मच तेल। तेल को पहले हम गरम कर लेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए हम डाल देंगे एक चम्मच सरसों। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे ही रखेंगे। दो सूखी लाल मिर्च को तोड़ के डालेंगे और डालेंगे हम आधा चम्मच हींग। पहले हम अच्छे से सरसों और मिर्च को फ्राई कर लेंगे। सरसों जैसे ही अच्छे से हमारा चटक जाए हम डाल देंगे यहाँ पे कटे हुए आम। आम डालने के बाद हम दो मिनट अच्छे से भून लेंगे। और मैंने यहाँ पे गुठली भी डाल दिया है, अगर आपको ना डालना हो तो आप स्किप कर सकते हो। डालेंगे हम वन फोर चम्मच हल्दी। हींग आप ज़रूर डालिएगा, जो खट्टे वाले दाल होते हैं ना उसमें हींग का जो तड़का है बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए आम डालने के बाद दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया। बहुत ज़्यादा हम कलर चेंज नहीं करेंगे। अब हम डाल देंगे यहाँ पे जो दाल को हमने बॉईल करके रखे थे। आधा कप हम डाल देंगे पानी और दाल की जो थिकनेस है आप अपने पसंद के अनुसार यहाँ पे एडजस्ट कर लीजिएगा। नमक चेक कर लीजिएगा, अगर आपको कम लगे तो आप नमक डाल दीजिएगा। तीन से चार मिनट हम मीडियम फ्लेम में दाल को पकाएँगे जब तक आम हमारा हल्का सॉफ्ट ना हो जाए। तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। तीन से चार मिनट के लिए मैंने दाल को अच्छे से और पका लिया है। दाल हमारा बनके तैयार है। आप दाल की जो थिकनेस है देख सकते हो कैसा है। तो दाल गाढ़ा पतला जैसे आपको पसंद हो वैसे आप बना लीजिएगा। तो गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देंगे और दाल को सर्व कर लेंगे हम एक बाउल में।
तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी कैसा लगा बनाने के बाद कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी बनाने के बाद थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो नए रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और चेहरे पर हमेशा स्माइल रखिएगा।